Hello student, welcome to aksconcept. आज हम लोग इस vidio में सीखेंगे कि भिन्न पर आधारित प्रश्नों को कैसे सॉल्व किया जाता है। ठीक है, तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन हमारे पास है क्वेश्चन नंबर वन, जो दिया है one plus one upon one plus one upon one plus two upon three. तो इसको सॉल्व करना है। ठीक है, तो ये भिन्न की जोड़ की तरह है। ओके, तो ऐसे क्वेश्चन को सबसे पहले सॉल्व करते समय हम लोग सबसे पहले नीचे से स्टार्ट करते हैं। ठीक है, नीचे जो भी हमारा दिया रहता है उससे हम लोग नीचे वाले से ही स्टार्ट करते हैं उसको सॉल्व करना। ठीक है, चाहे वो जोड़ में दिया हो, चाहे वो भाग में दिया हो, चाहे वो गुणा में दिया हो, सबसे पहले हम लोग इसको नीचे से ही सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। ओके, तो चलिए नीचे से सॉल्व करते हैं इसको, केवल इतने को। तो हमारा क्या हो जाएगा, अगर यहाँ पे हम लोग लिख लेते हैं अलग से, तो भिन्न का जोड़ हो गया, तो या इसके नीचे कुछ नहीं दिया है तो एक बटे एक कर लेंगे हम लोग। अब ऐसे में हमारा क्या हो जाएगा, तीन। अब तीन का भाग एक में देंगे, मतलब एक से तीन में भाग देंगे तो कितना हो जाएगा, तीन। और तीन का गुणा एक में करेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन का में तीन, फिर प्लस, अब फिर से तीन में तीन का भाग देंगे तो कितना आएगा, एक, तीन का में तीन। अब जो एक आया उसका गुणा हम लोग किस में करेंगे, दो में करेंगे, तो दो गुणे वन, दो एक में दो। ठीक, तो कितना आ गया हमारा यहाँ, तीन दो पाँच, पाँच बटे तीन। इतना का सोल्यूशन हमारा कितना आया, पाँच बटे तीन। तो अब हम लोग कैसे लिखेंगे कि ऊपर वाला सारा वैसे ही रहेगा, सारा क्वेश्चन ऊपर वाला वैसे ही रहेगा, वन प्लस वन अपॉन इतना कितना आया है, इतने का सोल्यूशन पांच बटे तीन, तो पांच बटे तीन। ठीक है, तो अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग फिर से क्या करेंगे, इस नीचे से ही, नीचे से सॉल्व करते हुए हम लोग हमेशा ऊपर जाएंगे। तो अब यहाँ पांच बटे तीन हो गया, तो ये पांच हमारा जो है, तीन हमारा जो है ये ऊपर चला जाएगा एक की, की जगह, एक से गुणा हो जाएगा। तो क्या होगा, चलिए यहाँ पे देखते हैं। तब क्या हो जाएगा कि वन प्लस ऊपर का सारा हमारा वैसे ही रहेगा, वन प्लस अब ये तीन ऊपर जाएगा तो एक से गुणा हो जाएगा तो तीन एकम में तीन, तीन और ये पांच ऐसे ही रहेगा तो तीन बटे पांच। ठीक, अब हम लोग फिर से क्या करेंगे कि ये नीचे वाले को फिर से सॉल्व करेंगे।
भिन्न के जोड़ की तरफ फिर से इसको सॉल्व करेंगे। तो हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं one plus three upon five, तो यहाँ पे कुछ नहीं है बटे में तो हम लोग एक मान लेंगे। अब फिर से इसका एलसीएम कितना हो जाएगा, पाँच एकम में पाँच। अब हम लोग पाँच पाँच जो आया हमारा उसमें एक से भाग देंगे तो कितनी बार में जाएगा, पांच बार में, एक पचे पाँच। अब जो पांच आया है उसका इसमें गुणा करेंगे एक में, तो पांच एकम में पाँच। अब फिर से प्लस, अब फिर से पांच का भाग इस पांच में देंगे तो कितना में जाएगा, एक बार में, पांच एकम में पांच। अब वो एक जो है उसका तीन में गुणा करेंगे तो तीन एकम में तीन, कितना आ जाएगा, आठ बटे पांच तीन आठ बटे पांच। तो अब हम लोग क्या लिखेंगे फिर से आगे, फिर से हम लोग ऊपर का ऐसे ही रहने देंगे, वन प्लस वन बटे, अब इतने का सोल्यूशन कितना है हमारे पास, आठ बटे पांच, तो क्या लिख देंगे, आठ बटे पांच। अब क्या करेंगे, अब फिर से ये जो पांच है ये हमारा ऊपर चला जाएगा, ओके, तो कितना हो जाएगा, वन प्लस पांच ऊपर जाएगा तो एक में गुणा हो जाएगा, पांच एकम में पांच बटे आठ, ठीक। अब फिर से हम इसको सॉल्व कर लेंगे। अब इसको सॉल्व कर लेंगे तो कितना आ जाएगा, इसका एलसीएम क्या है, यहाँ पे कुछ नहीं है तो यहाँ बटे हम लोग एक कर लेंगे। अब आठ और एक का एलसीएम आठ, और फिर से हम जो आठ है ये इस इसका भाग एक में देंगे, एक यहाँ जो है एक संख्या, इससे हम लोग आठ में भाग देंगे तो कितनी बार में जाएगा, आठ बार में। तो आठ, अब जो आठ आया उसका गुणा हम लोग इस वाले संख्या में करेंगे, ऊपर वाले अंश में, तो कितना हो जाएगा, आठ एकम में आठ, फिर से प्लस लिख देंगे और फिर से आठ का भाग इसमें देंगे तो कितनी बार में जाएगा, एक बार में जाएगा। तो एक जो है अब एक का गुणा हम लोग इस पांच में करेंगे, ठीक, तो कितना हो जाएगा, पांच एकम में पांच। अब हमारा क्या हो जाएगा आंसर, आठ पांच तेरह, तेरह बट्टे आठ, यही हमारा इसका आंसर हो जाएगा। ओके, यही हमारा आंसर होगा। चलिए अब क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं दूसरा, जो इसी प्रकार का है, Bhinno ka jod ही। तो फिर से हम लोग क्या करेंगे इसको सॉल्व करते हुए कि नीचे से ही स्टार्ट करेंगे, नीचे से स्टार्ट करते हुए हम लोग ऊपर जाएंगे। तो ये जो नीचे का पोर्शन हमारे पास है इसको सॉल्व करेंगे। तो यहाँ किनारे सॉल्व करते हैं हम लोग तीन प्लस एक बटे तीन, तो फिर से इसको Bhinno ka jod के रूप में जोड़ेंगे। तो यहाँ पे कुछ नहीं दिया गया तो हम लोग क्या लिख लेंगे, एक। अब तीन और एक का एलसीएम कितना हो जाएगा, तीन।
अब फिर जो यहाँ एक है उससे तीन में भाग देंगे, एक है उससे तीन में भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, तीन एकम में एक तिहाई तीन, तीन बार में ही जाएगा, ठीक है। अब जो ये तीन आया, ये तीन आया जो, अब उसका गुणा हम लोग इस तीन में करेंगे, अंश वाले तीन में, तो कितना हो जाएगा, तीन तरीके नौ, फिर प्लस, फिर तीन से भाग तीन में देंगे तो कितनी बार में जाएगा, एक बार में, तीन एकम में तीन, और उस एक का गुणा किसमें हो जाएगा, ऊपर वाले में, तो एक एकम में एक, तो हमारा क्या हो जाएगा, दस बटे तीन। ये इसका हमारा सोल्यूशन आया। तो फिर से हम लोग कैसे लिखेंगे कि ऊपर वाला वैसे ही रहने देंगे, one upon three plus three. अब इतने का सोल्यूशन हमारे पास कितना आया है, दस बटे तीन, तो बटे दस बटे तीन हो गया। अब क्या होगा, अब क्या करेंगे हम कि ये तीन जो है इसको ऊपर ले जाएंगे, तो तीन का गुणा तीन में हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, नौ। तो फिर से हम लोग कैसे लिखेंगे कि one upon three plus three plus, ये तीन का गुणा उसमें हो गया, ऊपर गया तो तीन तरीके नौ, और बटे में ये तो दस है ही, नौ बटे दस हो गया। अब फिर से हम लोग इसको सॉल्व कर लेंगे, तो चलिए यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं इसको। तो अब हम लोग क्या करेंगे कि फिर से इसको नीचे वाला पोर्शन ही उठाएंगे और उसको सॉल्व करेंगे। तो one upon three plus nine upon ten. अब हम लोग फिर से इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो क्या हो जाएगा हमारा, यहाँ कुछ नहीं है तो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे एक। अब हम लोग डायरेक्ट करते हैं वन अपॉन एक और दस का एलसीएम दस, ठीक है। अब दस का इस एक से भाग देंगे तो कितनी बार में जाएगा, दस बार में, और दस का गुणा यहाँ पे तीन में होगा तो दस से आई तीस, तो यहाँ तीस और प्लस, और दस का भाग दस में देंगे तो कितनी बार में जाएगा, एक बार में, तो एक का गुणा नौ में होगा तो कितना हो जाएगा, नौ एकम में नौ, ठीक। अब कितना हो जाएगा हमारा, सॉल्व होके क्या आएगा, वन अपॉन तीस और नौ उनतालीस और बटे दस, ठीक है। अब ये जो है ये दस जो नीचे है ये ऊपर चला जाएगा, तो ये ऊपर चला जाएगा तो कितना हो जाएगा, दस बटे उनतालीस। यही हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो I hope आप लोग भिन्न वाला जोड़ करना सीख चुके हो इस प्रकार का, ठीक है। Thanks for watching.